अगले दो दिन टेक्नोलॉजी कंपनियों के लिए सबसे खास रहने वाले हैं, क्योंकि टीसीएस के नतीजों के साथ पूरे रिजल्ट सीजन का आगाज होता हुआ दिखाई देगा। लेकिन सवाल यही है कि ये रिजल्ट सीजन क्या लेकर आएगा। अब तक की सिचुएशन अगर आप देखें, निफ्टी IT सेकंड क्वार्टर में साढ़े सात परसेंट तक की रिटर्न्स दे चुका है। ईयर टू डेट ग्यारह परसेंट तक की कमाई इस इंडेक्स ने कर ली है, जो निफ्टी से भी बेहतर है। लेकिन ध्यान रहे, नतीजों से ज्यादा बाजार देखना चाहता है कि IT कंपनियों की कमेंट्री क्या सुधर रही है या नहीं, डिमांड रिवाइवल पर कंपनियां क्या कह रही हैं, क्या डिमांड घटने का सिलसिला खत्म हो चुका है, क्या वो बुरा दौर खत्म हो चुका है, इस कमेंट्री पर मार्केट की नजरें रहेंगी। यही नहीं, एफ वाई ट्वेंटी फाइव को लेकर डिमांड की स्थिति क्या है, इस आउटलुक पर भी बाजार की नजरें रहेंगी, क्योंकि अब तक दो बड़ी ब्रोकरेजेस ने कह दिया है कि एफ वाई ट्वेंटी फाइव दरअसल एक वॉश आउट साल रह सकता है। ये क्वार्टर क्या डिलीवर करेगा? कांस्टेंट करेंसी में टीसीएस के केस में कुछ इंप्रूवमेंट की उम्मीद है, जीरो परसेंट से zero point seven percent constant currency growth आ सकती है। इन्फोसिस एक परसेंट की सीसी ग्रोथ एक्सपेक्ट कर रहे हैं बाजार में, और विप्रो के केस में zero point eight percent negative growth देखने को मिल सकती है। एचसीएल टेक के लिए वन पॉइंट फोर परसेंट आंकड़ा, अ, उम्मीद है और एलटीआई माइंडट्री के लिए सीसी ग्रोथ करीब वन पॉइंट सेवन परसेंट रह सकती है। अगर निराशा हाथ लगेगी वो शायद टेक महिंद्रा की तरफ से आती हुई दिखाई दे सकती है। लेकिन ध्यान रहे, क्यू टू में स्टॉक्स में तेजी आई थी क्योंकि कंपनियों ने बड़े ऑर्डर्स जीते थे। इन्फोसिस ने तीन बड़े ऑर्डर्स का ऐलान किया, डेढ़ बिलियन डॉलर का एक सौदा जो पंद्रह साल के लिए साइन कर रहे हैं, लिबर्टी ग्लोबल के साथ डेढ़ बिलियन यूरो का एक सौदा इन्होंने साइन किया और एक और क्लाइंट के साथ दो बिलियन डॉलर की पांच साल की डील इन्होंने साइन की है। टीसीएस के लिए एक बड़ा सौदा आया जेएलआर की तरफ से आठ सौ मिलियन पाउंड का, और एचसीएल टेक ने वेरिजॉन के साथ करीब दो बिलियन डॉलर की एक डील साइन की। इसका इंपैक्ट देखने को मिल सकता है, लेकिन देखना यह है कि क्या ये मार्जिन्स में मदद करेगा। मार्जिन्स का जो अनुमान है, इन्फोसिस के लिए बीस बेसिस पॉइंट की उम्मीद बढ़ने की है, पैंतीस बेसिस पॉइंट्स टीसीएस के मार्जिन्स में सुधार का अनुमान जताया जा रहा है और एचसीएल टेक के लिए ज्यादा बेहतर मार्जिन्स हो सकते हैं, करीब नब्बे बेसिस पॉइंट का इजाफा आ सकता है, ये उम्मीद है। लेकिन सवाल यही है, उम्मीद पर अब यहां से स्टॉक्स जो पहले भाग चुके हैं, आगे इनका प्रदर्शन कैसा रहेगा। रिजल्ट सीजन की जो शुरुआत हो रही है।
बता दें कि Moneycontrol पर दिए गए विचार Experts के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को Moneycontrol की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।